हेलो फ्रेंड्स, तो आज की हमारी स्टोरी इमोशनल होने के साथ साथ मोटिवेटिंग भी है तो मूवी की शुरू में हम एक लड़के को देखते हैं, जिसे मूवी में कोई नाम नहीं दिया गया है और इसलिए हम उस लड़के को बॉय कहकर बुलाएंगे वॉय असल में एक गार्डनर एस्टरनोट है, जो अपने स्पेस शिप में अलग-अलग प्लांट सुगा रहा है तब ही अचानक वहां एक अलाम बजने लगता है और वॉय देखता है कि एक एस्टरोइट सीधा उसी के शिप के ओरा रहा है वो इसे बचने के लिए कुछ नहीं कर पाता और एस्टरोइट से टकरा कर उसका शिप क्रेश हो जाता है पता चलता है कि वो एक अंजान प्लैनेट पर आ गया है जहां लाइफ का नामों निशान नहीं है और वहां की धरती भी एकदम बंजर है वो अपने डिवाइस से अर्थ को कॉंटेक करने की कोशिश करता है लेकिन जहां उसे कोई सिगनल नहीं मिलता और उसका कनेक्शन टर्मिनेट हो जाता है उसे ये देखकर बहुत निराशा होती है कि अब भला वो वापस कैसे जापाएगा और गुस्से में वो एक स्टॉन को किक करता है लेकिन वो स्टॉन उल्टा वापस उसी से आटकराता है वो ये गुस्से में एक बार फिर उसे उठा कर फैंकता है लेकिन इस चोटे प्लैनेट की ग्रैविटी के कारण स्टोन घुम कर वापस उसी के पास आ जाता है आगे हम उसे वहाँ एक प्लांट लगाते वे देखते हैं जो असल में एक मैंगो ट्री है और उसे उम्मीद है कि इससे वो अपने लिए यहाँ खाना उगा सकता है लेकिन बंजर जमीन होने के कारण जल्दी ही वो प्लांट सूप जाता है और वाए की सारी उम्मीद टूट जाती है वो समझ जाता है कि अब उसे मरने से कोई नहीं बचा सकता और तब ही वो सामने से आते एक दूसरी स्पेस शिप को देखता है जो ना जाने कहां से आकर उसके प्लैनेट पर क्रैश हो जाता है वाए को कुछ समझ नहीं आता और क्यूरियस होकर वो उस शिप को चेक करने जाता है जो देखने में किसी एलियन शिप के जैसा है यहां उसे पैरों के कुछ निशान दिखाई देते हैं और उनका पीछा करते वे वो वाबस अपने स्पेस शिप के पास आ जाता है यहां वो अपने प्लांट के प्रोटेक्टिव ग्लास को देखता है जो लुड़कता हुआ सीधा उसी के और आ रहा है और इससे पहले कि वो कुछ समझ पाए वो अपने मैंगो ट्री को तेजी से बढ़ता हुआ देखता है जिसके पास पिंग बालो वाली एक लड़की खड़ी हुई है हैरान होकर वो उसके और करीब जाता है और देखता है कि वो लड़की अपनी पावर से ट्री में जान डाल रही है उसे अपने आखों पर बिल्कुल विश्वास नहीं होता और तभी वो एलियन लड़की पलटकर उसी के और देखती है जिसके फीचर्स काफी हद तक इंसानों से मिलते है और वो बॉय को देखते ही ब्लश करने लगती है तो बॉय की तरह इस लड़की का भी कोई नाम नहीं है तो हम इसे ब्लश ही कहकर बुलाएंगे ब्लश खुद भी इतनी सुन्दर लड़की को देखकर बहुत हैरान था और शर्माते वे उसे ग्रीट करता है ब्लश भी उसे गोर से देखने उसके करीब आ जाती है और फिर अचानक भाग कर उसके स्पेस्शिप में चली जाती है वो बॉय को अंदर से उसके प्लांट्स लाकर देती है और वो उन्हें उस प्लानेट की जमीन पर लगाने लगते हैं बॉय देखता है कि ब्लश की ओरा से वो प्लांट तेजी से बढ़ रहे हैं और तब ही अचानक ब्लश गलती से उसका हाथ पकड़ लेती है और ऐसा लगता है जैसे उनके बीचे केमिस्ट्री शुरू हो गई है तब ही ओक सीजन खतम होने से बॉय के हेलमेट में फोक जम जाती है और ब्लश ये देखकर उसके हेलमेट को रिमूव कर देती है बॉय सांस लेने के लिए स्ट्रगल करने लगता है लेकिन देखता है कि ब्लश एक बार फिर अपनी पावर्स का यूज कर रही है और इससे उस प्लैनेट पर एक अट्मोस्फेर क्रियेट हो जाता है जिसमें वो आराम से सांस ले सकता है आगे का सीन कुछ टाइम बात का है जहां बॉय ब्लश से मिलने उसकी स्पेसशिप में जाता है और वो देखती है कि उसने हाथ में एक मैंगो पकड़ा हुआ है फाइनली उनका ट्रिय फ्रूट देने लगा था और बॉय चाहता था कि ब्लश उसे एक बार ट्राए करके देखे वो उसे मैंगो खाने का तरीका सिखाता है और हम देखते हैं कि ब्लश को भी मैंगो का टेस्ट बहुत पसंद आया है इसी तरह उनकी नजदी क्यां बढ़ने लगती है और वो दोनों एक दूसरे का साथ इंजोय करने लगते है इतना वक्त साथ बिताने के बाद भी बॉय उसे प्रोपोस करने की हिमत नहीं कर पाता लेकिन ब्लश अप और वेट नहीं करना चाहती थी और भाग कर बॉय को किस कर लेती है जल्दी ही वो लोग अपने शिप्स को जोड़ कर एक घर बना लेते है और पता चलता है कि उनके यहां एक नई मैमान भी आ गई है चल्दी ही वो तीन से चार हो जाते हैं और अपने पेरेंस के तरह उनके बेटिया भी मैंगो को बहुत पसंद करती है वाई अपनी लाइफ से बहुत कुश होता है कि अट से इतनी दूर भी उसे एक फैमिली मिल गई है और वो इसके हर पल को अच्छे से इंजोई करने लगता है फिर एक दिन उसकी नजर बलश के हातों पर जाती है जिस पर कुछ ब्लैक से निशान उबर आये हैं और ये देखकर वो दोनों परिशान हो जाते है बलश अप पहले जितनी एक्टिव नहीं रह पाती और उसकी तब्यद भी बिगडने लगती है वाई उसकी बहुत केर करता है और बलश भी अपनी बेटियों के सामने नॉर्मल बिहेव करती है लेकिन अंदर से वो दोनों ही जानते हैं कि उसके पास जादा वक्त नहीं बचा है और ये सोचकर वाई को बहुत दुख होता है बलश की तब्यद के साथ सथ प्लैनेट की हालत भी बिगडने लगती है और वो पहले के तरह बेजान होने लगता है उनका मैंगो ट्री भी पूरी तरह सूप जाता है क्योंकि अब बलश उसे अपनी पावर नहीं दे सकती और फिर फाइनली वो उन्हें छोड़ कर चली जाती है वो आखरी बार उसे हग करता है और देखता है कि वो एनरजी में बदलकर स्पेस में गायब हो गई है ये देखकर उसका दिल तूट जाता है और हम उसे सुबख सुबख कर रोते वे देखते हैं तब ये अचानक उसका दम गुटने लगता है क्योंकि अब बलश की पावर उसे प्रोटेक्ट नहीं कर सकती थी उसे लगता है कि शायद उसका भी आखरी वक्त आ गया है और दीरे देरे उसकी आखे बंद हो जाती है फिर अचानक कुछ देर बाद वो होश में आता है और देखता है कि उसकी बेटियां उसे लिपट कर रो रही है जिन में से ठीक वैसा ही ओरा निकल रहा है जैसा कि बलश के पास था और वोई भी रोते वे उन्हें गले से लगा लेता है पता चलता है कि उसकी बेटियों का और अभी एकदम मैजिकल है जिसे मैंगो ट्री में फिर से जाना गई है और वो प्लैनेट भी पहले की तरह हरा बरा हो गया है वाई अपनी बेटियों के साथ लाइफ को फिर से जीने लगता है क्योंकि वो समझ गया था कि उसके साथ साथ उसकी बेटियों के लाइफ भी जुड़ी हुई है कुछ दिन बाद उने एक एलियन पैट मिलता है और वो उसका नाम मैंगो रख देते हैं इसी तरह उनके लाइफ अच्छे से बीत रही थी और तबी एक दिन वो एक दूसर स्पेस्शिप को वाँ क्रैश होते वे देखते हैं वो सब भाग कर उसे चेक करने जाते हैं और हम देखते हैं कि वाई एक बार फिर बलश करने लगा है और इसी के साथ हमारी ये मूवी खर्थ हो जाती है तो दोस्तों ये मूवी असल में एक रियल स्टोरी पर बेस्ट है जो इस मूवी के डिरेक्टर ने अपनी वाइफ की मेमरी में बनाई थी उमीद करती हूँ आपको ये पसंद आई होगे तो प्लीज हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू